देखिए, सबसे पहले तो मैं आज भारत के 134 करोड़ आबादी में 14 करोड़ किसान परिवारों को बधाई देना चाहता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने जिन चार सदस्यों की कमेटी का गठन किया था, उस कमेटी में शामिल किसान नेता भूपेंद्र सिंह मान ने अपने को बाहर कर दिया और प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया सुप्रीम कोर्ट की कमेटी पर। भूपेंद्र सिंह मान ने कहा कि मैं पंजाब और किसानों के हितों के खिलाफ समझौता करने के लिए इस कमेटी में नहीं रह सकता, इसलिए इस्तीफा देता हूं। तो मैं सुप्रीम कोर्ट में बैठे मुख्य न्यायाधीश जी, ये साफ साफ हो चुका है कि जिन चार सदस्यों को आपने शामिल किया था, उनमें से किसान नेता भूपेंद्र सिंह मान ने कह दिया ये कमेटी किसानों के हितों के खिलाफ काम करेगी, पंजाब के लोगों के हितों के खिलाफ काम करेगी, इसलिए उन्होंने अपने को बाहर कर दिया। मैं लोहड़ी और मकर संक्रांति के अवसर पर आज kisaan andolan के पचासवें दिन ये बहुत बड़ी विजय मानता हूं। और दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं, सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए मुख्य न्यायाधीश जी, ये जो कमेटी का गठन आपने किया, एक दिसंबर को भी ये कमेटी का सुझाव केंद्र सरकार के द्वारा दिया गया था, तब भी हमारे किसानों ने खारिज कर दिया था। और तीसरी महत्वपूर्ण बात आपसे कहना चाहता हूं, आठ दौर की बात हो चुकी है और हर दौर की बात में एक ही बात हमारी तरफ से जा रही है, और वो ये कि हमें किसी भी कीमत में ये तीन काले कानून, सुप्रीम कोर्ट में बैठे बोबड़े जी आपको बताना चाहता हूं, ये देश में जमाखोरी करने के लिए किसानों को लूटने और मुनाफाखोरी करके देश के उपभोक्ताओं को लूटने का जो कानून आया, यह हमको मंजूर नहीं है। देश में ठेकेदारी व्यवस्था के तहत देश के खेत, खलिहान और खाद्यान्न को राष्ट्रीय और बहुराष्ट्रीय कंपनियों के हाथों गिरवी रखने का काला कानून हमको मंजूर नहीं है। और तीसरी महत्वपूर्ण बात, हमारे देश में जो मंडी व्यवस्था 6,900 मंडियां हैं और न्यूनतम समर्थन मूल्य जहां मिल पा रहा है उसको खत्म करने और 9,600 मंडियों की जमीन को अपने चहेतों को बेचने का षड्यंत्र जो Modi sarkar और संघ परिवार कर रहा है, यह हमको मंजूर नहीं है। इसके लिए कमेटी की क्या जरूरत है? और कमेटी में आप कमेटी अपने मर्जी के लिए मर्जी बनाएं, लेकिन मैं दूसरी महत्वपूर्ण बात कहना चाहता हूं। नरेंद्र मोदी आया था, आप सब लोग जानते हैं, आसाराम का चेला है, और आते समय बोला माँ गंगा ने बुलाया है, मैं गंगा का लाल हूं, और सत्ता में बैठ करके अदानी अंबानी का दलाल बन के रह गया है। लेकिन हमारे भारत के किसान बोबड़े साहब, ये बहुत बड़ा षड्यंत्र है। क्या कहा जा रहा है? आपने सवाल उठाया कि सोशल जो को, कोरोना काल में जो दिशा निर्देशों का पालन नहीं हो रहा है, मैं बधाई देना चाहता हूं किसानों को। आज मकर संक्रांति का स्नान पूरे देश की नदियों में करोड़ों लोगों ने गोता लगाया। किसी प्रकार का सामाजिक शारीरिक दूरी का मामला नहीं, कोई मास्क का मामला नहीं, पानी से कोरोना नहीं फैलता है। इस पूरे क्रोनोलॉजी को आपको समझना पड़ेगा।
मैं आपसे आग्रह करता हूं, कमेटी बननी चाहिए देश के अंदर। 17 दिसंबर को आपने कहा किसानों को अधिकार है आंदोलन करने का, तो 3 जनवरी को खट्टर सरकार ने शाहजहांपुर में हमारे किसानों पर आंसू गैस के 200 से ज्यादा बम बरसा क्यों की, जांच इसकी होनी चाहिए थी, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो। हमारा अधिकार है आंदोलन करने का और सुप्रीम कोर्ट भी साथ है, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव भी साथ हैं, विश्व के 76 देश हमारे पक्ष में रैलियां निकाल चुके हैं। और जो ये बम वर्षा की गई, इस षड्यंत्र की जांच में मैं बताना चाहता हूं खेल भी क्या है। 3 तारीख को बोबडे साहब एक और जांच होनी चाहिए। 15 जून को हमारे 20 बहादुर जवानों के, निहत्थे जवानों की हत्या की थी चीन ने और 76 जवानों को घायल किया था। तब मोदी ने कहा था, नरेंद्र मोदी ने, कि चीन को टनल बनाने का ठेका दिया गया 1124 करोड़ का, ये रद्द किया जाएगा। और जिस दिन 3 जनवरी को हमारे 57 किसानों की शहादत हो गई, तो इस नालायक ने वो ठेका चीन की कंपनी को दे दिया। दैनिक जागरण 3 जनवरी को अपने अखबार में छाप चुका था शाम को आठ बजकर बावन मिनट में। इस क्रोनोलॉजी को आपको समझना चाहिए बोबडे साहब, क्या कारण है सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया लाठी डंडा नहीं चलेगी और बम वर्षा की गई, ताकि चीन को दिया गया ठेका, ये देश का गद्दार, चीन का वफादार जवानों को चीन की सीमा पर मरवाता है और किसानों को राष्ट्र राष्ट्र की राजधानी की सीमा पर मरवाता है। और उसके बाद हम जरा जानना चाहते हैं, हमारे जवानों को मारा किसानों किसानों के लाल को चीन की सेना ने मरवाया मोदी ने, और जब हमारे किसानों को सजा मिली तो ठेका फिर चीनी कंपनी को दे दिया। और 4 तारीख का क्रोनोलॉजी सारे अखबार टीवी ने चीन के ठेके की बात 4 जनवरी को छापनी थी, वो पहले एक्सपोज हो गई। 4 जनवरी को विज्ञान भवन में मीटिंग रखी गई और 4 ही जनवरी को रॉबर्ट वाड्रा के कार्यालय पर आयकर विभाग छापा मारता है। इस क्रोनोलॉजी को बोबडे साहब आपको समझना चाहिए। 2031 मई 2019 को 10वीं बार पेश हो चुका था रॉबर्ट वाड्रा ईडी के पास। क्या इतने नालायक और गधे हैं ईडी में, आयकर विभाग में, सीबीआई में, जो नालायक कई सालों से ये नहीं ढूंढ पाए कि कहां कहां उसकी संपत्ति है। इस क्रोनोलॉजी को आपको समझना पड़ेगा। जब बात बदलनी हो चीन को ठेका देने के लिए तो आप किसानों पर बम वर्षा करवा देते हैं, वाड्रा के घर में आयकर विभाग का छापा मरवा देते हैं और किसानों की विज्ञान भवन में पंचायत बुला लेते हैं। इस क्रोनोलॉजी को भी आपको समझना पड़ेगा देशवासियों। और अब मैं ये बात इसलिए कहना चाहता हूं, इस क्रोनोलॉजी को भी आप समझिए। कमेटी बनाने की इच्छा सरकार की थी, जो चारों लोग हैं चारों के चारों में, चाहे वो जोशी जी हो, गुलाटी जी हो और धन घनवंत हो, ये तीनों वो लोग हैं जो निरंतर आर्टिकल लिखते रहे, बोलते रहे इन तीन काले कानून के पक्ष में। और चौथे भूपेंद्र सिंह मान ने सवाल खड़ा कर दिया। तो मैं आपके माध्यम से सुप्रीम कोर्ट में बैठे बोबडे साहब, ईमानदारी की बात तो यह है, आप इस कमेटी को खारिज कर दें ताकि सुप्रीम कोर्ट की मर्यादा कायम रह सके, क्योंकि भूपेंद्र सिंह मान ये कह चुके हैं कि यह किसानों के हितों के खिलाफ काम करेगी, इसलिए वो कमेटी से बाहर हो चुके हैं। ये देश के आवाम के खिलाफ फैसला करने वाली कमेटी है, इसलिए वो बाहर हो चुके हैं। हमारे देश में हम किसान संगठनों ने कभी इनका नाम नहीं दिया। आप भी समझ सकते हैं, भूपेंद्र सिंह मान जब मीटिंग में थे पंजाब में, कैप्टन अमरिंदर की मीटिंग में, तो हमारे लड़ाका किसान संगठनों ने कहा अगर भूपेंद्र सिंह मान यहाँ बैठे रहेंगे तो हम लोग उस बैठक का हिस्सा नहीं बनेंगे। हम ये बात इसलिए कहना चाह रहे हैं, और आज ये हमारी बात प्रमाणिक होती है क्योंकि भूपेंद्र सिंह मान है जो सरकार के पास जाकर के उनकी विपक्ष में बात करने की बात कर रहे थे। आज भूपेंद्र सिंह मान भी समझ चुके हैं किसानों की ताकत को। इसलिए मैं एक बात और कहना चाहता हूं, सुप्रीम कोर्ट में बैठे जजों से, पूरे विश्व में अहिंसक तरीके से गांधी के मार्ग पर चलते हुए अशफाकुल्ला खां, भगत सिंह की तरह शहादत देने का जज्बा रखते हुए हमारे किसान 50 दिन से डटे हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट में बैठे बोबड़े साहब, ये लड़ाई किसान और सरकारों के बीच में है, कोर्ट की इसमें कोई भूमिका नहीं है। ये पंच नहीं, आप पंचायत मत करिए। मैं आपको बताना चाहता हूं, देश का किसान दिल्ली आ रहा है, जानबूझ करके षड्यंत्र के तहत Modi sarkar 14,445 रेल बोबड़े साहब रोजाना फेरे लगाती है। कोरोना के नाम पर वो रेल सेवा बंद कर रखी है। दो चार चौदह हजार दो सौ से ज्यादा रेल का आवागमन अगर शुरू हो जाए तो लाखों लाख किसान दिल्ली आ जाएगा। और मैं बोबड़े साहब आपको आगाह करना चाहता हूं, यदि आप लाठी डंडा गोली चलवाएंगे तो 14 करोड़ किसान परिवार दिल्ली आएंगे। दुनिया के किसी के बाप की ताकत रोकने की नहीं है। पैदल आएंगे, साइकिल से आएंगे, बैलगाड़ी से आएंगे, बस से आएंगे, ट्रैक्टर से आएंगे, लेकिन दिल्ली आएंगे। और ईमानदारी से रास्ता खुलवाओगे तो 26 जनवरी को 10 लाख किसान ट्रैक्टर रैली लेकर दिल्ली पहुंचेंगे। राजपथ पर पहली बार टैंक और ट्रैक्टर का एक साथ रैली होगा। हम सब इसलिए कहना चाहते हैं कि कोर्ट को बीच में नहीं आना चाहिए। सरकार ने कानून बनाया है, आप सरकार को आदेश करें, सरकार संसद का सत्र बुला करके इन काले कानून को खारिज करे या बिना संसद का सत्र बुलाए, जैसे कोरोना काल में जून में अध्यादेश ला करके इन तीन काले कानूनों को अस्तित्व में लाने का काम किया गया। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो रिपोर्ट है 45 लाख करोड़ रुपए का बोबड़े साहब, उसकी कमेटी बनाइए। हमारे किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य न मिलने से नुकसान हो चुका है 10 साल में, इसकी कमेटी बैठाइए आप। 45 लाख करोड़ रुपए का। तो हमारी दूसरी मांग भी है, पहली है तीन काले कानूनों को खारिज करो और दूसरी है न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी पर खरीद का कानून कायम करो। बोबड़े साहब, आप 45 लाख करोड़ रुपए की जांच का क्यों नहीं बिठाते कमेटी? हमारे देश में जब 30 जनवरी को कोरोना आया था, चौवन दिन तक ताले नहीं लगे, रेल पर, जहाज पर, उद्योग पर, व्यापार पर पाँच सौ उनसठ मामले हुए थे और चौबीस मार्च को ताला लगाया, 27 लाख करोड़ का नुकसान देश ने झेला। इसके लिए जांच कमेटी बिठाइए आप। कोरोना की दवा नहीं आई, टीका नहीं आया, सब खोल दिया। जांच बिठाइए। इस नालायक ने ताली बजाई और नोटबंदी करके पहले साल 5 लाख करोड़ का नुकसान किया, दूसरे साल ताली बजाई टैक्स पद्धति बदल करके, और दोनों से नोटबंदी और टैक्स पद्धति बदल करके 12 लाख करोड़ का नुकसान हुआ। असंगठित क्षेत्र का 24 करोड़ लाख का नुकसान हुआ और तालाबंदी करके 27 लाख करोड़ का नुकसान हुआ। इसके लिए आप जांच कमेटी बिठाइए, आप जांच कमेटी बिठाइए कि किस तरीके से इस कड़कती ठंड में खुले आसमान के नीचे हमारे किसानों पर पानी के की तोप छोड़ी गई, उससे हमारे किसानों की जान गई। खुले आसमान के नीचे विवश हैं किसान, कड़कती ठंड में भीगते हुए 70 के करीब किसानों की जान चली गई। इसकी जांच बिठाइए आप, इसकी जांच बिठाइए कि जब देश के अंदर ताला लगा हुआ था रेल पर, जहाजों पर, बसों पर, सरकार ताले में बंद थी और बोबड़े साहब पिंजरे में पूरे अदालत के जज भी पिंजरों में कैद थे कोरोना के भय से, तब एक सौ सैंतीस करोड़ आबादी को जिंदा रखने वाला हमारा किसान, हर उस किसान को कोरोना काल में देश को जिंदा रखने का पुरस्कार मिलना चाहिए था, पर Modi sarkar सुपारी ले रखी थी आजादी की जंग में गौरव से मुखबरी करने की, और अब चीन से देश को तबाह करने का पैसा लिया हुआ है। देश के उद्योग खत्म कर दिए, होटल इंडस्ट्री चौपट कर दी, रेल व्यवस्था खत्म कर दी, व्यापार चौपट कर दिए। एकमात्र चीज बची थी हमारी खेती किसानी और हमारे खेत खलियान और खाद्यान्न को कंपनियों के हवाले रखने का षड्यंत्र करके देश को गुलाम बनाने का जो षड्यंत्र है यह हमको मंजूर नहीं है। इसकी पूरी जांच के आपको कमेटी बनानी चाहिए। ये कमेटी मत बनाइए। ये तीन काले कानून पर आप हमें बत, हम जानना चाहते हैं आपसे बोबड़े साहब, जमाखोरी का कानून से देश को क्या फायदा होगा? आपसे हम जानना चाहते हैं, 1955 में विशेष वस्तु अधिनियम बना था कि भंडारण करके किसान को और भंडारण के बाद उपभोक्ता को लूटने का षड्यंत्र है। आप हमें बताएं इसमें कमेटी की क्या जरूरत है?
पंजाब के हमारे किसान जानते हैं जब आलू ज़्यादा होता है तो कड़ा लेके आती है कंपनी, बड़ा आलू भी नहीं चलेगा, छोटा भी नहीं चलेगा। और हम जानना चाहते हैं न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी का कानून। पंजाब हरियाणा का किसान साढ़े अट्ठारह सौ रुपये क्विंटल बेचता है मक्का, और बिहार में जहां मंडी व्यवस्था खत्म कर दी वहां आठ सौ रुपये में बिकती है। जांच की क्या जरूरत है बोबड़े साहब? इसलिए मैं आपसे आग्रह करता हूं, कमेटी उन मुद्दों पर बनाए जिस पर देश चाहता है, इस पर मत बनाए जो Modi sarkar की मंशा। यह अपील मैं आपसे करना चाहता हूं। कुछ सवाल आपके मन में हो तो कर सकते हैं। कुछ सवाल है मन में?
हाँ बिल्कुल है। क्या लगता है कमेटी के कमेटी का जो गठन किया गया है कुछ हल निकल पाएगा? क्योंकि सरकार तो कानून वापस करने पे ना करने को बोल रही है, अटल है।
नहीं, किस तरीके का हल? हमने कमेटी की मांग नहीं की, हम अदालत में नहीं गए, हमने कोर्ट का दरवाजा नहीं खटखटाया, हमने तय किया हम कमेटी के पास नहीं जाएंगे। हमारी लड़ाई सरकार से है। सरकार तीन काले कानून लाई है, उनको खारिज सरकार करेगी, कमेटी नहीं करती है। और सरकार ये चाहती है कि जो संवाद हम सरकार से कर रहे हैं वो संवाद हम कमेटी से करें। सरकार की चाल क्या है? सरकार ये चाहती है कि kisaan andolan बात नहीं करना चाहते हैं। मैं आपके माध्यम से देश के एक सौ सैंतीस करोड़ आबादी को बताना चाहता हूं, लोकतंत्र में हमारी जनता ने, देश ने, हमने सरकारों को चुना है, कमेटी का चयन नहीं। और जो सरकार काले कानून लाई है उससे वापस कराने के लिए हम संवाद भी करेंगे, हमारा आंदोलन भी जारी है और हम शहादत भी देते रहेंगे। हम मर जाएंगे, मिट जाएंगे जब तक तीन काले कानून वापस नहीं होते और न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी पर खरीद का कानून नहीं बनता है, तब तक हम वापसी नहीं करेंगे।